नमस्कार दोस्तों अभी जो देख रहे है वो रेड डैमन गौवा का फूरूट है और कितने ग्राम का है उसको देखने के लिए हमने तोलाई काटे के उपर रखा है यह वेसे थाइलेन का विरेटी है और हम दिखा रहे है रेड डैमन गौवा का अंदर से कलों कैसा रहता है पल अंदर से कैसा रहता है उसके अंदर सीड्स की संखिया कितनी रहती है तो आप देखिए इसके अंदर सीड्स सिर्फ 2-5 परसन दिख रहा है मतलब इसको हम सीटलेस ग्वावा भी बोल सकते हैं और अंदर से एक दम रेड कलर का पल्प निकल रहा है और इस विरेटी अगर प्लांटेशन करते हैं तो बारा महिना फल देने वाली प्रजाती है और फल जैसे पक जाता है तो हम पेड से निकाल के देखते हैं तो 10-12 दिन तक फल तीटता है और